BJP ने एक बार फिर नगर निगम चुनाव के लिए मैनेजमेंट की कमान एमएलए रमेश मेंदोला को सौंप दी है, जहां चुनाव प्रभारी बनाए गए मेंदोला अब महापौर प्रत्याशी पुष्यमित्र भार्गव की जीत के लिए खास रणनीति तैयार करेंगे। तो वहीं मेंदोला को मिली इस जिम्मेदारी को लेकर जहां कांग्रेस ने तंज कसते हुए निशाना साधा है, तो वहीं BJP ने भी कांग्रेस को करारा जवाब दिया है।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी उनकी विशेषज्ञता को जानती है। वो लगातार अपने बाहुबल का, अपने धन बल का प्रयोग आज तक विभिन्न चुनावों में करते रहे हैं और इसमें उनको काफ़ी हद तक सफलता भी मिली है, इसमें कोई संदेह नहीं है। लेकिन चूंकि वो भारतीय जनता पार्टी के एक ऐसे कार्यकर्ता बन गए हैं जिनको भारतीय जनता पार्टी जब काम में लेना चाहती है लेती है और जब समय निकाल जाता है तो उनको निकाल कर एक तरफ फेंक देती है। तो रमेश मेंदोला का ये इतिहास रहा है, भारतीय जनता पार्टी में वो बुरी तरह से शोषित हैं। तो मुझे तो लगता है कि इस बार चुनावों में वो किस बुझे मन से काम करेंगे या उत्साह से काम करेंगे, मुझे तो यही समझ में नहीं आ रहा है कि वो किस उत्साह से इस चुनाव में काम करेंगे। और जहाँ तक उनकी विशेषज्ञता का सवाल है, वो इस चुनाव में इसलिए काम नहीं करेगी क्योंकि हमारा उम्मीदवार जो है वो इतना लोकप्रिय उम्मीदवार है कि इंदौर की जनता बेसब्री से उनके महापौर बनने की प्रतीक्षा कर रही है। इंदौर की जनता प्रतीक्षा कर रही है कि मतदान का दिवस कब आएगा जब हम भारी बहुमत से संजय शुक्ला को यहाँ का महापौर बनाएंगे।
रमेश जी भारतीय जनता पार्टी के शुभंकर हैं और उनके पैर में पदम है जो भारतीय जनता पार्टी की विजय के लिए शुभंकर साबित होता है। रमेश मेंदोला जी हमारे वरिष्ठतम नेता हैं, चुनाव की रणनीति के विशेषज्ञ हैं, स्वयं मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा वोटों से चुनाव जीतने वाले विधायक हैं। उनके पास इस प्रकार के चुनावों का और उपचुनाव के संचालन का लंबा अनुभव है और तुलसी सिलावट जी की चुनौतीपूर्ण सीट पर उन्होंने जिस तरह से महाविजय की रचना करी थी, तो स्वाभाविक रूप से ऐसा माना जाता है कि भारतीय जनता पार्टी में अगर चुनावी रणनीति का सबसे बड़ा जानकार कोई इंदौर शहर में है तो वो श्री रमेश मेंदोला है। इसलिए हर बार पार्टी उन पर विश्वास व्यक्त करती है। चुनाव तो कभी-कभार आता है, रमेश जी तो धार्मिक क्षेत्रों में निरंतर काम करते हैं और अगर साधु संतों की कथा में अन्न प्रसादी कराने से कांग्रेस पार्टी को आपत्ति है तो कांग्रेस पार्टी की तरफ से या तो अधिकृत चुनाव संचालक को या कांग्रेस पार्टी के महापौर प्रत्याशी को इस बात पर सार्वजनिक रूप से बयान जारी करना चाहिए। और धनबल का इस्तेमाल तो मुझे लग रहा है कि स्वाभाविक रूप से इंदौर की जनता जान रही है कि किस तरफ से होगा। पुष्यमित्र भार्गव तो कोई बहुत धनवान प्रत्याशी है नहीं।